हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका Nisha Ranchi Vlogger में। और आज मैं आप लोग को कुछ नया लेके आई हूँ। तो मैं बता रही हूँ आज नया क्या है। आज मैं बनाने जा रही हूँ gujiya, तो मैंने सोचा चलो मैं आप लोग के साथ भी शेयर करती हूँ। तो चलिए बनाते हैं gujiya. ये मैंने आधा के जी मैदा लिया है। अब मैं इसमें मोम डाली हूँ। तो मैंने मेरे रिफाइंड का ही मोम डाला है, क्योंकि मैं रिफाइंड का ही नॉर्मल मोम डालता है। बहुत कोई डालडा डालते हैं, मैं लेकिन अब तो उतना नहीं चलता है तो रिफाइंड ही डालती हूँ। इसे अच्छे से मैश कर लेना है, बहुत अच्छे तरह से इसे दोनों हाथों से मिला लेना है। मिलाने के बाद कैसे पता चलेगा ये हमारा परफेक्ट मोमन है, ये देखिए। जब हमारा मोम अच्छे से हाथ में आके हमारा मैदा जब मुट्ठी में आने लगे तो यानी हमारा ये मोम बहुत अच्छा है, हमने बहुत अच्छा मोम डाला है, तो इससे पता चल जाएगा। और अब मैं इसे जा रही हूँ सानने, तो इसमें थोड़ा सा मैं पानी ऐड करूँगी। ध्यान देना है इसमें ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है, दो बार ही पानी ऐड करना है और अच्छे से इसे मिलाना है। इसमें इतना पानी डालना है कि आपको ज़्यादा टाइट भी आता ना हो और रोटी से थोड़ा सा ज़्यादा डालना है। ये देखिए ऐसा आटा होना चाहिए गुना के। हमारा आटा बहुत सॉफ्ट हो गया है। तो अब मैं चल रही हूँ, ये देखिए खोआ तैयार करने। तो ये खोआ मेरा तैयार हो गया है, मैंने तैयार कर लिया था पहले ही। तो ये मैंने इसमें ड्राई फ्रूट्स डाला है, छोटी इलायची पाँच डाली है मैंने इसमें। इसके में मैंने चीनी को मिक्सी में ग्राइंड करके पिसा हुआ चीनी डाला है मैंने इसमें। और इसे मैं अच्छे तरह से मिला लूँगी, क्योंकि इसमें नारियल का बुरादा और चीनी इसलिए ऐसा दिख रहा है। तो ये देखिए आटा को मैं ऐसे बेल लूँगी जिससे एकदम पतला पतला भी ना हो, मोटा भी ना हो, मीडियम हो। और अब मैं इसमें फील करूँगी, मशीन में ही डाल के मैं gujiya को फील करूँगी। तो चलिए हम लोग बनाते हैं prukiya। ये देखिए मैंने मशीन लिया, मशीन में मैंने एक चम्मच डाला और अब जो किनारे है इसमें हल्का हल्का पानी टच कर दूँगी, ज़्यादा पानी नहीं, हल्का टच करूँगी और इसे अच्छे तरह से दबाऊँगी। इसे अच्छे तरह से इसलिए दबाया जाता है क्योंकि अगर ये गर्म तेल में जाता है तो इसके मुंह खुलने की ज़्यादा संभावना रहती है और इससे ज़्यादा है कि ये इसकी खोआ, क्योंकि गर्म में से खोआ पिघलने लगता है तो इसलिए निकलने लगता है। तो ये देखिए मैंने पूरा prukiya तैयार किया और ये कढ़ाई में तल रही हूँ। इसमें ध्यान देना है ना ज़्यादा धीमा आंच होना चाहिए ना तेज़ आंच होना चाहिए, मीडियम आंच में इसे तलना है और इसे डाल के तुरंत मिला छोल छनोटा से चलाते रहना है।
ताकि ये जले ना तो इसे कंटिन्यू धीरे धीरे पलटते रहते हैं। और मैं दिखाती हूँ, अब हमारा ये निकाल निकाल रही हूँ। ये देखिए, इस कलर का हमारा होना चाहिए गुजिया। ये बहुत टेस्टी लगता है खाने में, मुझे तो बहुत पसंद है। तो अगर आप लोग ट्राई नहीं किए होंगे तो एक बार ज़रूर बनाइएगा। खोआ का prukiya भी कहते इसे, गुंजिया भी कहते हैं। तो ये अगर आप लोग को मेरा चैनल अच्छा लगे तो एक लाइक कीजिएगा, चैनल को ज़रूर लाइक कीजिएगा और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। Nisha Ranchi Vlog को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोग को मेरा चैनल कैसा लगा। Okay, bye friends.